सब्सक्राइब जी में हर्जोदकौर हाजिरां जी लेके तवाड़ अपना मनपसंदी इमिग्रेशन शो उडारी विदेशानू सो हमेशे स्टुडेंट्स नों इंतजार रहने है कि असी इस शो दे विच ताज अपडेट्स जो तो लेके आने हैं स्टुडेंट्स से सवाल सा अपना जो शो दे विच जानकारी वत्त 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 वाड़े तक पंचान दी कोशिश भी कार दे हैं आज वी उसे कोशिश देते हैं तो आपा इक वार फिर इसे शो दे विच गलना करनी है ते सारियां स्टडी वीजा नो लाएकि एस्ट्रेलिया बारे गल करांगे सब्सक्राइब करें तो वीजा एक्सपर्ट मिस्टर शेवी टिवाना जी बहुत बस्वागत है जी तास्रीकाल जी अस्ट्रेलिया तो अगर शुराद करी रिफूसल रेट वड़े आशी काई कंसल्टेंट्स दिन आले शो विच जानकारी स्टूरेंट्स अक पोंचाही र क्योंकि रिफूसल आन दा एक कारण एक रीजन हुन दा मानलों जे कोई काम नहीं बन दा भे और किसे कारण तो नहीं बन दा भे आज तुसी वीजा अप्लाई केता हुथे पढ़न जान दा तो अड़े पड़ा इदे वेच नंबर काटने जा तो अड़े कोल आल्स पेटी स्कोर काटने जाथ उसी गल्त कॉलेज और कोर्स चोन लेया एदे रीजन करके तो आड़े वीजा हो जन दा रफ्यूस जा तो अड़े फंड फेक ने जा फंड दी जस्टिफिकेशन नी दिती गईया अच रीजन करके तो अड़ी फाइल अम ऐसी दे विचो खराब हो जन द जा रफ्यूस जा रहनी शुरू हो जन दिया अग्ज़ तो ऑस्टेलिया थे केस शुरू होई सी उस्टेलिया वह ज़ादा वीजा ग्रांट हो जा ता आज भी एन यह कि उस्टेलिया रफ्यूस ना बहुत दे रहा देखो जी पंपनी ने जीडे एजन ने फाइल नू अच वीजा रसीब करके आई जीडी फाइल नहीं रिपर्जेंट होई होई है ओ फाइल रफ्यूस वाल हो चुकी है जो अच्छे तरीके ना रिपर्जेंट दे उते वीजा जे तुसी एदा ही अपने डॉकुमेंट्स नो जस्ट समिट करवान दी कोशिश करके अगे वीजा बिलकुल बिलकुल सही गालतों से कही है पर एथे वी जाणना चाहँ है कि की रिफ्यूस लानी या सक्सेस मिलनी वीजा दे ओपर डिपेंड करदा है कि आपा उनिवर्सिटी अप्लाई किता है कि कॉलेज अप्लाई किता है तांकि स्टूडेंट्स इना चीजा नो समझ सकं इस जस्ट इनफर्मेशन जेडिया पंजाब दे स्टूडेंट तक पचाहिया जा जा रहिया ने ओ बहुत ज़्यादा गल्द इनफर्मेशन आज पंजाब दे बच्चियां को लह गिया जिना ने अगे पढ़न जाना चाहँ देने मालो जो किसे कॉलेज दा वीजा नही आन उनिवस्टी दे बच्चो उनिवस्टी और बच्चें रेफ्यूज कर दे तो यानने कॉलेज भी रेफ्यूस कर दे पहई ने रफ्यूसल आनदा कारण हूंदा तो अडि जस्टिफकेशन बिल्दा जितना नगी परफाइल आपनी परफाइल दे अकॉर्डिंग कोलेज एं यह काफी चीज़ा हों दिया ने वीजा लें देली ऑस्टेलिया तो आनो वीजा दाऊगा यह तुसी वीजा लेना चानने हो अच्छे तरिक्के ना रीप्रेजेंट फाइल होगी वीजे पहुंचोगी जह नहीं रीप्रेजेंट किती होगी तो फाइल रफ्यूस होगी जान वीजा आन देविच और केडियां गलती है ना तुसी रिफ्यूजल फेस कार देओ तांके तुसी अवेर होगो तेओ गलती है ना को आपने कंसल्टेंट नो भी जो है सवाल लगाता तुसी कार सको किस तरीके ना तो आड़ी फाइल जीड़ी रीप्रेजेंट किती जा रही है एड़क्वार्टर फिमिग्रेशन सर्वसीज जो नंबर है लगाता डिस्प्ले होरे जी स्क्रीन देओ पर इस उपर कॉल करके तुसी ना दी टीम देना रापता कायम कर सक्देओ कोई भी दुचित्ती होवे समझ नहीं आरी कल ता जरूर एक वरी कॉल करके तुसी सला ल और के डे स्टूदेंट्स ए किन्ना गैप वाले स्टूदेंट्स हाले भी अप्लाई कर सब्या है देखो कर देओ तुस्टेय नहीं चाहरे हो ने किसे भी कंट्री दा बहुत ज़्यादा कंपनियां वहलों ड्लोई नहीं एक इन्न ऐसा definite बनाया गया कि गैप होगा तोड़ दिखो उसमों जोड़ा गली साल जह सरे न ऑगली साहर जिक्भात उस्तों बाद एंटेक उपन आथ घर करसें तो मैं ऐपन जिए हुवक। ने अंहीं साल माई-जुलाई compels ने अगले साल राहे यह 30D Ciao साल खतम होना विच दे साल विच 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 ता बहुत मुश्किला कोई इंटेक लेना सो अगले साल जनवरी फर्वरी तो इंटेक ओपन ने जिन्ने भी स्टूडेंट जाना चांदेने क्योंकि आज पंजाब दे विच चंगी रीप्रेजेंट नी मिल दी फाइल एज में चीज हुन दी रिख लेन अपने एरपोड क्लिरेंस करते यह अधे विच पूंकि उस फाइल देवेच तुस्य विज़ा ओफीसर नूग किदा क्लिरेंस देनी यह चांद हम उच्छान आज रीपरजेंट नहीं होई तथध विच विच नहीं मिलना क्योंकि विच विच बसना बेंदा कि तुसी क्यों वीजा ले रहे हो नंबर दो देखो requirement बहुँ ज़्यादा मेंटर करते हैं जेड़े बच्चेयां दे साथे बंच बेंड ने उस टेलिया देविच अप्लाई करके वीजा हासिल कर सकते हैं जिना दे 40-45% नंबर ने उना दे लेवी college courses बने ने options हैंगी याने देखो option दे according हार एक profile दी option हुन दी या एन्ट जी प्रफाइल दी option किसे वी country किसे भी location चे नहीं हैंगी हार एक application दी requirement बणी हुई या बस requirement जारी मेंकत थी लीजिपल्टी देखनी पहनं दिया कि a requirement eichlaufu okay हो फ О्र गया भी रेयन लीजबल्टी बन दी वाई के नहीं बन दी जाता हुआ बिल्कु अब लीजी बल्टी या ज पंजाबिक नहीं देखी जारी इनल माननो किसे एजन कोल डास कोलाज ने दास युनिवस्टी यह उनों सेल करी जा रहे हैं वह ए चीज नहीं देख रहा है कि बच्चे दी लिजीबल्टी उत्थे बनी हुई है कि नहीं लिजीबल्टी तो बिना तो नो वीजा नहीं मलना जिया जिए तोडे 50% नमबर ने तो नो युनिवस्टी एकसेप्ट नहीं कर रही तुसी कॉलेज चे अपलाई करो क्यों तुस दे मुकाबना पचान दा दावा कर रहे हैं पहला एचीज देखो कि ओ अपनी ने या ओ जुम्मेवार परसन ने किन्ने का अगए बच्चेयां दी जुम्मेवारी चुक्कि अगए पचाता क्योंकि जदो तक तुसी ए नहीं वेखों कि उन्होंने किन्ने का वीजे लगवा के दे रहे हैं डेड़ दो में ने चे स्टूडेंट दा स्टडी वीजा मिल दा पर जेड़े अपना अप्लाइ किते सी के केसी से उन्हां दे वीजे आने शुरू होगे ने तो किसे अपनो आए वीक कंपनी दे वेच हफ़ते चे दस वीजा वीजा एदा सानों ऑस्टेलिया ग्रांट हो रहा है अशी देखो मैं नहीं कह सगदा कि रफ्यूजा बहुत आरिया ने मेरे वीजे आरे ने जड़े मैं अपलाई किते सी ओं बहुत वीजा आरे है मैं ता इहीं गल कोंगा कि वीजा आ बहुत रहा बट जो बच्चे रफ्यूज होके बार हो और किसे कंपनी होके मिलना रहे है है रहने मेरे किया है हने भार हो छार मेरे प्रसंते संगे रफ्यूज हो गया रहा है मार्केट रफ्यूज भी बहुत सभी बहुत बट है Hence बिल्कुल सही कहा है तुसी और लगातार रेफ्यूजल नो लएके सवाल भी साड़कुल बढ़े ही रहें देने हाला कि आपा पिछले शोवीच तौड़े जो लगगे स्टूडेंट्स वीजा भी दखाए सेगे इसलिए बहुत जरूरी हुंदा है कि चंगी गाइडेंस देनाल अग्ये बढ़े आ जाये तुसी कित्थे अलिजिबल हो यह तो अनुछ जरूर पता हो पिए पेरेंट्स नो भी जरूर सोचना चाहिए कि आसी किते तक्ये नाल कंसल्टेंट्स नो कह के तुसी वीजा नहीं ल अश्ट्रेलिया तो रफ्यूसल आ जान दिया बट चुडेंट्स जाना भी जान चाहना है तो फिर उनो रिये प्लाइ कर ली किना टाइम लगाना चाहिए विचे केडिये चीजना चेंज करना चाहिए ताहां कि दुबार अप्लाइ का रहे कर अपना वीजा ले सके देखो जो तो एक रफ्यूसल आगी सेकंड आइम अप्लाइ करना ओधे देखो साथी कंपनी सिर्फ चोवी तो अटाली कंटे ले रिया किसे भी बच्चे दी फाइला रफ्यूस हो चुकी अस्ट्रेलिया तो जा किसे भी कंट्री तो अपनी अप्लिकेशन लेकर डॉक्मेंट लेक के साथे ओफिस आओ चोवी अटाली कंटे लिच थोड़ी असेस्मेंट होगी कितना की में वीजा मिलूगा ओदेली लोयर्स टीम बेठिया अग्गे दो रॉकुमेंट्स लोयर कोल पर जे जानंगे तो प्रफाइल दी लीजिवल्टी देखी जाओगी की कारण रहे है रफ रिकर सीव होगी ने वीसे स्टेल या रफियूजल के से की रफियूजल कारण से किसे दी फंड़िंग सही नहीं ला है किसे दा कॉलेज कोर्स नी सही चुनिया ज की कहता ओ ही अप्लिकेशन दी असेस्मेंट के तिया ओहई एप्लेकेशन सी जो स्टेलिया गौवर्णमेट वह रिफ्यूज होई सी आज ओही एप्लिकेशन वह सी वीजा लेके देता के दां लेके देता उन्हादी लीजीबल्टी जित्थे बांदी सी लीजीबल्टी देती यह उत्थे ओधा कॉलेज कोर्स अप्लाई करता फंड दे विच की देखकत आ रही सी और फंड दी वीजा लगोगा के दो मांगा क्योंकि उस्टेलिया दे विच जडी फीसा पेई हो रही है कट सिक्स मंत दी फीस पे करनी है तुसी अपनी अमबैसी दी फीस ते मेडिकल ते अपने फंड चार चिज्जां चाहिए दियाने तो अन्वाज ऑस्टेलिया दा वीजा लें दे ल वीजा हासिल कर लोंगे मेरे को लूँ तो नराज कुछ भी तो उनों टेंशन परिशानी है वीजे नों लेके एक वारी कंपनी दे विच कॉल करो जा विजट करो तो अड़ा वीजे दा हल जरूर हो का जी बिलकुल यानि कि आपा इमान सब्सक्राइब के मोस्ली अगर अग कर दें था उते ऐब वहुत ही ज़रूरी हो जाना है जड़ा कंसल्टेंट अवाकिक यह किना को क्यां सफिरियांथ है उन्हें किना को काम कदो कहा था वीजा लएकिया हो इने सो पहला जाके जरूर लगे वीजा देख्या करो किस पर्फाइल से पहला काम किता हो तोड़े consultant ने ऐचीजा देखन तो बाद परखन तो बाद ही अपनी प्रोफाइल है जड़ी किसे देहाथ दिया करो तांके रिफीजल तानों फेस ना करनी पर वे बाकी तोड़ा कोई सवाल है जेकर ता स्क्रीन ते लगाता है नंबर डिस्प्ले हो रहे है जी हैड को आटर ओफ इमिग्रेशन सर्विसेज नंबर है तुसी कॉल करके टीम देनाल राप्ता कायम कार साग दियो तांके सही दिशावाल चाल दे होए तुसी अपना वीजा हासल कार सको सो रिफ्यूजल बारे भी अपा गल किती है गयाप बारे भी गल कार चुके है आईल्स नो लेकर भी गल करना चाहूंगी आईल्स यां पीटी ही की फरक पेंदे इना दोहां चीजा नो लेकर के पीटी वाले आईल्स वाले आदे लाग रहे हों हाला के असी जिना सोच दिया कि अगर अलावड है ताही जो है अपलाई किता जा सग्दा पर स्टुडेंट्स दे मान वीचे के कि दुचिती जरूर है दी है देखो स्टुडेंट्स दे विच दिल दे विच बहुत गला हूंदी है आज अपनी लाइफ नो लेके बहुत जादा जी सीरिस होया बच्चा क्योंकि जड़ा पर गल कर लिया जो तो आट-दास साल पहला दी गल कर ले उस तेम दे जड़े स्टुडेंट्स सुन्दे सी वह इनी टेंशन नहीं लेंदे सी गई वो केंदे भी बस ठीक आसी पास कर ले थ बैंड स्कोर कट गे ने फिर विद उसी अस्टेलिया प्लाई कर सकते हो क्योंकि अस्टेलिया दी मैक्सिमम मीनिमम रिक्वार्मेंट ही ओवरॉल सादे पंज बैंड दी जी क्योंकि तो अड़े आस दे विचो सादे पंज बैंड तुसी 40-45 परसेंट नंबरां देना लपा ही देने मैक्सिमम पंताली कर लो तुसी चाली तो काटना होवे पंताली तक हों तो अड़े तुसी विजा लेंदे लही लीजी बोलो क्योंकि पंजाब वेच्छे जेडे आज विजे अपलाई हो रहे ने ओ किनने के एक्सपीरियंस परसन तो अपलाई हो रहे ने ओचीज आज जड़े बंदे नू काम कर दे ही दो साल हो गयों कितना थोड़ा वीजा लगवा के दे दुगा सो जदो वीजा अपलाई होंदा ओधे ली बहुत चीज्यां विखनियां पहंदियां होंदी याने कितना थोड़ी फाइल नू सम्मिट कराना केड़ा कॉलज केड़ा कोर अधना वीजा ओफिसर नू क्लिरेंस करवाना वीजे दे लिया नू कन्वींस करना एक तजर्बेकार ही कंपनी या एक एजट कर सकता जड़ा बंदे नू हजे नमी नमी इस लाइन दे विच काम शुरू कर दे होया तो मैं नो नहीं लगदा कि वीजा ओफिसर नू कन्वीं लाइग लाइगी या झार खिर कुछ रूसतानी चेंज हूंदे लाग दे लाग दे लाग लाइट है नू कि अधना पहल बहुजाएगी आ जब बहुत कॉट काट जाट एचीज मार्किट निविच चल दे पिया आज शाधी कम्पनी दे एच शॉक्ष रहा चार रही चार करिकेंगे निए तक डायए कंट निए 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 छिनना वीजा शुरू हो गया क्योंकि विजा लाया सि 50 परसेंट सी वीजा रसीव कर चुके हैं तो 50 परसेंट आना लिक दो में निच्ट हो जुगा सो साथा उसे लिए सक्सेस रेट बहुत अच्छा चल दा बाकी मार्किट दे विचे जो दो बच्चे साथे कोल कॉंटेक्ट कर देने कॉल्स कर देने शो दे जरीए साथे नालग देने सो दो दो बता लगदा सानु कि मार्किट दे विचे रफ्यूजला भी आरिया ने जी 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 सो जदो आपनू बारों कोई दस्यू गानी भी साथा की इस दा हो गया सो आपनू पताने लगूगा साथे काम करन दा तरिक्का उसी ओदेच कामियाब हो रहे हैं आसी वीजा रफ्यूज हो गया जब वीजा अपलाई करना चौन देने में ना कॉन्टेक्ट करो तो वीजा लगवाक्य दमांगे वीजा लेना कोई ओखा भी नहीं हैगा एक चंगे तरिक्के ना लो फाइल नो रिपर्जेंट करना एक वीजा ओफिरसर नो समझाना की मैं की करन आ रहे हैं तो अडे मलक देवेचे केडियां केडियां तुसी आपशना चुनियाने ते हो देवेचे तुसी वीजा हासिल कर सकते हो एक जुम्मेदार एक एक एक्स्पीरियंस कंपनी ही एए चीज तो नो फेस करके दे सकती है जी बिल्कुल सही का तुसे कहिए कि एक जिमे पर की लगदा है कि जो रिफ्यूजल एथे भी बहुत जादा सी ते शायद स्टूरेंट्स अरुजान का ट्रैस अंबैसी ने एक दामी को आफ़र टाइप कारता उना दरुजान वापिस ले आंदे लिए किनना को फर्क इसनाल पाएगा जड़ा फुल टाइम वर्क सिस्टम सिगा देखो किते ना किते हारी कथा थे एक काम नो थोड़ा समा लाग जादा बिल्कुल कैनडा नो पूरा एक साल नो मिनने लगे सी बच्चियां दी फाइल नो रिप्रेजेंट करके अगे उना दे डिसीजन देन तक सो अज ऑस्टेलिया दे वेचे जड़े मेरे जनवरी दे वीजे आने शिरू होगे ने कैनडा दे सो अज जड़े अपना वीजा दखावागे हो बच्चे दा जनवरी टेक दा वीजा आ गया जो बच्चे नो बहुता सम्मानी लग गया बायोमेट्रिक होगे अगस्त देवेच ता अपना स्तंबर दे फस्ट वीक वीजा आ गया सी तो हुन होगे स्टेंपिंग होगे पासपोर साथी तक सम्मेट हो चुक या उन बच्चा आना ले दो या डेड़ मेने तक को फ्लाइ कर लोगा सो हुन गाल कर दे जड़े जड़े ओपन वर्क परमट भी कहरे ने काफी जड़े खुलने ने तो जड़े अना थे हस्बेंड कैनड़ा सी उन अना थे लेवी बहुत वधी उपचुन्टी आ गिया जिदा स्पाउस कैनड़ा बैठे हो अपलाई कर रहुगा नो दो मेन दे विजा मलदा पया तो जड़े बच्चे हुन वीजा लेके स्टडी ते पहुंच गे ने उन वीक अंटे वी जिदा पहला बला रहे हैं सीना आज डवल ट्रिपल रेटिंग दे अकॉर्डिंग तो अनू कैनड़ा वैलकॉम करने जा रहे हैं आपने लिए बहुत वधी आज ऑपरचुन्टी मिल रही है 2003 दे विज की बिलकुल बिलकुल सही तुसी पॉइंट है चक्या वाकि क्योंकि इससे लिए शोव यसी लेकर आने हैं तांके एक एक पॉइंट तो आनू जो है डिटेल देविच समझा सेके के केडियां चीजां बहुत जरूरी बहुत मैटर कर दिया ने तोड़ा वीजा आं देविच और केडियां गलतिया ना तुसी रिफ्यूजल फेस कार देओ तांक जरूर एक वरी कॉल करके तुसी सला ले सकते हो विजिट करना चाहो ता पते आला देविच इना दा ओफिस है एड्रेस डेटेल जो है स्क्रॉल देविच लगाता चाल रही याने डॉक्मेंट जी असेस्मेंट तो बाद ही चंगी तरह गाइड किता जा सकते है के राइट चाहरे हों केडी है आस्ट्रेलिया होना केड़्े इंटेक लिए प्रॉलेंट्स अपलाई करन और केडे स्टुडेंट्स अपलाई कर मैं किना इमक मम करते हैं वन्याट स्थूदेंट्ट्स भाले चाहरे हम उसी अजीज़ी एंद दे ंजन करणा उद रीजन दो विसर मेरा गैप इस रीजन ते प्थे पढ़ जा रहे हैं चीक है जी जीज़ार गैप दी होगी जस्टिफिकेशन उस तो बाद गलां दिया इंटेक दी फड्री इंटेक उपना तुसी फड्री अप्लाई कर सकते न अग्रे नहीं अगले साल देव जनवरी फरवरी तो इंटेक ओपन ने जनने भी स्टूडेंट जाना चाहन देने क्योंकि आज पंजाब देविच चंगी रीप्रेजेंट नी मिल दी फाइल एजन्ट को जान दिया जस्ट नॉर्मल जी डॉकुमेंट चला के नॉर्मल जस्टिफिकेशन देखे और फाइल अमबैसी तक पुछाई जान दिया जो तक वीजा ओफिसर नूं क्लिरेंस नी मिनरी की परसन ए बच्चा इंडिया तोस्ट एलिया की करना रहे है जो तो फाइल लगाई है वीजा ओफिसर नूं कितना क्लिरेंस देनी या उस टेलिया पड़न दी जो तो ओही चीज तो फाइल दे विचे रीपर्जेंट नहीं होई होई ततो उनूं वीजा बिल्कुल नहीं मिलना क्योंकि वीजा लें देली उन्हान दसना बैंदा कि तुसी क्यो नूं वीजा ले रहे हो नंबर दो देखो रिक्वार्मेंट बहु ज़्यादा मेंटर करते हों दिया जेडे बच्चेयां दे साधे बंच बैंड ने उस टेलिया देविच अप्लाई करके वीजा हासिल कर सकते हैं जिना दे 40-45 परसें नंबर ने उना दे लेवी कॉलेज को ने एक परोफिल दे ऑक जार्मेंट आ खिए लेु आंधी परोफोष वी मेंः पार सबुर्च कि वरुटरु के बंच उंच नई है कि तुछ टुसी स्कॉलेजाज। परणते लिया उनिवस्थी चपढ़नते लिट तो अब वीजा मिल जा ना जो तो दुसी लीजीबरी नहीं हो गये वह ए चीज नहीं देख रहा है कि बच्चे दी लिजीबल्टी उथे बनी हुई है कि नहीं लिजीबल्टी तो बिना तो उन्हों वीजा नहीं मलना जिया जी तोडे 50% नमबर ने तो उन्हों युनिवस्टी एक्सेप्ट नहीं कर रही तुसी कॉलेज चे अपलाई करो क्यों पचान दा दावा कर रहे हैं पहला ए चीज देखो कि ओ कंपनी ने या ओ जुम्मेवार परसन ने किन्ने का अगे बच्चे आदी जुम्मेवारी चुक्कि अगे पच्चाता क्योंकि जदो तक तुसी ए नहीं वेखोंगे उन्होंने किन्ने का वीजे लगवाए ने कितना सब्सक्राइब कर दो आप्शन अच्छिया मिल रही है इस तो मिना दो वीजा ने मिल दा बिल्कुल अज असी ऑस्टेलिया दा वीजा लगवा के दे रहे हैं डेड़ दो में ने अचे स्टूडेंट दा स्टडी वीजा मिल दा पर जेड़े अपां अप्लाई किते सीगे के वीजा ने शुरू होगे ने सो किसे अपनो आए वीक कंपनी दे वच हफ्ते चे दास वीजा वीजा एदन सान ऑस्टेलिया दा ग्रांट हो रहा है असी देखो मैं नहीं कह सगदा कि अस्टेलिया जे रफ्यूजल आ बहुत आरिया ने मेरे वीजा आरे ने जड़े मैं अप आपणा काम कर देबे अपने काम देविचे सक्सेस मिल दी परिया ता अपन तो पता हुंदा कि हाँ ठी का वी साड़ा काम तब दी चल्ड़ा जो तो कोई बारू बच्चा आके कि कह रहे कि सर मेरे इनने परसेंट इनने मैंट सी मैं रफ्यूज हो गया ता ओ पता लगदा क हां मार्केट दे विचे रफ्यूजल भी बहुत मिल दी पही है जी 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 बिल्कुल सो इसलिए टाइम लिए हर एक अपडेट तो आदे नल सांजा कर देने हां तांके तुसी जो ट्रेंड चाल रहे हैं उसे हिसाब नल अपना माइंड भी बना सको कि आप अप्लाई करना ता कि अप्लाई करें तांके काट समय विच जल्दी तो जल्दी आ जावे ते बाकी हमेशा ही कहने है जी शॉटकट्स वाल ना जाया करो जैनून वेद नाल ही अप्लाई करो तांके अगे वदो ता वदी अटांग नेल कॉंफिडेंस नाल तुसी आपने जिंदीगी दे कदमा और कैनेडा बारे डिटेल विच गल किती है बहुत जानकारी देती है बहुत बहुत तानवात वाड़ा जानते पहला तो आनो स्टूडेंट नाल में मिल्वाने है जी जिनाने हैड़कोर्टर वाफ इमिग्रेशन सब्रसीस तो फाइल प्रोसेस करवाई वीजा आ चुके हो पंजाबे स्कूडेंट्स मों की मैसिज देना चान रहा है मेरा नाम चुक्देव सेंग किले शिंटाबाला दिस्टिक पटे आला मैं 2020 विचापनी प्रशू करी 60% अंपर इंध करी इंधर मैं एल्स करी 60's बैंट जो मैं फाइल अपनी दो आई है टुकाट इमिग्रेशन प सशिकालदी मैं शेविड वाना एड़कोर्ट में ग्रेशन तो हूँ आज कैनेडा दा एक को होर नमा वीजा लेके हाजित हुए हां कैनेडा दा जनुरी इंटेक दा स्टूडेंट्स दा वीजा ग्रांट हो चुक्किया कहीं बंजार देजिन दावा की कैनेडा बंद हो गय वीजास नहीं आरें एक दर पुछ नहीं है अज दी तरीक देवे चैसी जैंडा इंटेक दा वीजा कर चुके हां हुआर का ब्रणन पर दा वीजा आ गया की कहना चाहने हो हिजाब दे स्टूडेंट्स मैं कहना चाहना भी एक पर ज़ूर्ट उसी हैड़कोर्टर इमिग्र ते मिनु साही रिजल्ट नहीं मिल रहा है का कोई अच्छा गाइड नहीं का था था इसी ज़ूर्ट इपने अपने अपने साकार करो वधिय अटांग देना ते तीम दी गाइड़कोर्टर इमिग्रेशन सर्वसेज दी टीम दी गाइड़कोर्टर इना इस स्टूडेंट का वीजा आया सो तुसी भी अपने सपने साकार करो वधिय अटांग देनाल वधिया काउंसलर वधिया कंसल्टेंट दी सला देनाल ते इस देनाल हुन मैंनों यानि के हजोद कॉन नवीद्योजी इजाज़त तानवाद